वीडियो में क्या शब्द थे कि जो इंसान दारू पीता है वो वीडियो में थोड़ी बताएगा कि मैं दारू पीता हूँ। और कैमरे के पीछे सब झोल है और आप लोग तो बहुत अच्छे से समझ सकते हो कि मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ और आप लोग मुझसे क्या बुलवाओगे, आप लोग तो बहुत अच्छे से जानते हो और किसी दिन ज़रूर बोलूँगा मैं और वो एक दिन आएगा। तो पहली बात तो ये जो आप कह रहे हो ना कि मैं ज़रूर बोलूँगा, कैमरे के पीछे क्या झोल है, ये वो है, तो जो भी कुछ है आपसे ज़्यादा तो कोई जानता भी नहीं होगा। मैं इस चीज़ को मैं सबसे ज़्यादा मानती हूँ कि जो।
फ्रेंड, जैसा कि आप जानते हैं कि सपना के साथ सबसे बड़ा धोखा सपना की ही ननद अंशु ने किया। हम जब कि ये समझ रहे थे कि अंशु ही वो इंसान है जिसने सपना का सबसे ज़्यादा सपोर्ट किया अपने भाइयों के जाने के बाद, पर ये बिल्कुल गलत था, क्योंकि अंशु के पापा ने जब अंशु से ये कहा था कि तेरे भाभी के पास है चैनल और उसके पासवर्ड वगैरह सब कुछ ले ले, पता नहीं कब भाग भुग जाएगी, सब कुछ इंफॉर्मेशन निकाल ले ज़रूरी ज़रूरी, तब अंशु ने ये बात सपना से कही थी। तब सामने से तो ऐसा कुछ लग नहीं रहा था कि आखिर अंशु का मकसद क्या है सपना को ये सब बताना, पर अब ये पता चल रहा है कि अंशु ने जानबूझकर सपना को ये सब बात बताई थी सिर्फ भड़काने के लिए, ताकि अंशा अंशु ये सब सुन के सपना को अंशु पे पूरा ट्रस्ट हो जाए, अपना सब कुछ अंशु को बताए वो, और बहुत ज़्यादा गुस्सा भी हो जाए और गुस्से में कुछ ऐसा कदम उठा ले कि जिससे अंशु के पापा और अंशु के घर वालों को फ़ायदा हो। और हुआ भी कुछ यूँ, सपना ने ना आओ देखा ना ताओ, उसने कदम उठा लिया घर छोड़ने का। उधर अंशु को बुलाया, इधर सपना ने अंशु के लिए घर छोड़ दिया। पर इससे सपना को क्या हासिल हुआ? सपना को कुछ भी हासिल नहीं हुआ, सिर्फ एक चैनल को छोड़ के। सारा चैनल उनको अंशु को देना पड़ा, क्योंकि अंशु ने इमोशनली ब्लैकमेलिंग करी। अंशु ने डायरेक्ट कुछ भी नहीं मांगा, पर अंशु के घर वालों ने कुछ इस तरीके से गेम प्लान किया कि सपना धीरे धीरे अपना हक भी छोड़ने पे मजबूर हो गई और अपना चैनल भी। आपको क्या लगता है कि इन सब में सबसे बड़ा विलन कौन है?